नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. दोस्तों आज हम आपको सुनाएंगे एक किन्ना की बहुत ही दुख भरी कहानी. किन्ना ने क्या श्राप दिया? अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें. मदनपूर गाव में ही मोतीलाल अपने परिवार के साथ रहता था. मोतीलाल गाव का मुखिया था. गाव के लोग मोतीलाल का बहुत सम्मान करते थे. मोतीलाल की पत्नी उमवती गर्भवती थी. उमवती नौ महीने की गर्भवती थी और मोतीलाल का यही सपना था. उसकी पत्नी ओमवती एक लड़के को जन्म देकर गाव में उसका मान सम्मान और और बढ़ा दे पर किस्मत को कुछ और ही मनजूर था मोतीलाल के जीवन में गमों के बादल छाने वाला था मोतीलाल का सपना आइने की तरहे तूटने वाला था अमावस की काली रात थी, चारों तरफ घना अंधेरा था, कुत्ते और बिल्लियों की मनहूस आवाजे आने लगी थी, चमगादर की डरावनी आवाजे महौल को और ज्यादा डरावना कर रही थी, अंधी तूफान की वजह से खिड़कियां एक दूसरे से टकराने लगी थी, तभी अचानक मोतिलाल की पत्नी ओमवती को प्रसफ पीरा से पेट में दर्ध होने लगा, उस जमाने में जो हॉस्पिटल की सुविधाएं नहीं थी, ऐसी परिस्तितियों में लोग दाई मा को बुलाते थे, मोतिलाल पास के गाम से दाई मा को लेकर आया, एक घंटे के बा तुमने एक किन्न बच्चे को जन्म दिया है, दाई मा की बाते सुनकर मा मती के पैरों तले जमीन खिसक गई, ओमवती बेहोश हो जाती है, दाई मा ओमवती की आँखों में पानी मारती है और उमा मती को जगाती है, ओमवती दाई मा से कहती है, दाई मा इस सच्चाई को कि पूछताने का वादा करती है और थोड़ी देर बाद मोतिलाल दाई मा से पूछता है दाई मा बताईए। उम्वती को लड़का हुआ है या लड़की? दाई मा ये सुनकर पसीने से भीग जाती है। दाई मा सच्चाई को छुपाते हुए कहती है कि आपके यहां बेटे का जन्म हुआ है। मोतिलाल खुशी से नाचने लगता है और हजार के नोट निकाल कर दाई मा की जोली में डाल देता है। मोतिलाल इस बात से अंजान था कि उसके घर एक किन्न ने जन्म लिया है। मोतिलाल के घर ननहे से महमान के आने की खुशी में गाव के सभी लोग बढ़ायां देने पहँच गए थे। मोतिलाल अपने आप पर गर्व महसूस कर रहा था। गाव के सभी लोग बच्चे की तारीफ कर रहे थे और इधर उमवती इस बात से घबरा रही थी। अगर गाव वालों को सच्चाई का पता चल गया तो क्या होगा। मोतिलाल गाव के सभी लोगों से कहते हैं आज से कुछ दिन बाद बच्चे का नामकरण होगा। आप सभी लोग मेरे बच्चे को आशिरवाद देने जरूर आना। उमवती थोड़ी परिशान हो जाती है क्योंकि यह बच्चा एक किन्न है। अगर लोगों को सच्चाई का पता चलेगा तो गाव में बहुत बदनामी होगी। उमवती अपने मासूम से बच्चे की तरफ देखती है और सोचती है कितना मासूम बच्चा है मेरा। मुझे ये भी पता नहीं कि इसका भविश्य क्या होगा। क्या समाज इसे अपनाएगा। भगवान ने मेरे साथ इतना अन्याई क्यों किया है। इतना कहकर वो अपने बच्चे को गले से लगा लेती है और रोने लगती है। तभी मोतीलाल अपनी पत्नी से कहता है कि उम्रावती तुम क्यों रो रही हो। तभी उमवती कहती है कि यह तो खुशी के आंसू है। हमारा लल्ला कितना खुश नसीब है। इतने सारे लोगों का प्यार जो इसे मिलने वाला है। उम्रावती की बाते सुनकर मोतीलाल गर्व से कहता है हाँ हाँ हमारा लल्ला दुनिया का सबसे खुश नसीब बच्चा है। मैं इसे पढ़ा लिखा कर बहुत बड़ा आदमी बनाऊंगा। मोतीलाल की बाते सुनकर उम्रावती परिशान हो जाती है और मन ही मन सोचने लगती है जब आपको सच्चाई का पता चलेगा कि यह किन्न है तब शायद इस बच्चे को आप नहीं अपनाओगे। कुछ दिन बाद नामकरण का समारो आयोजन होता है। गाव के सभी लोग मुखिया मोतीलाल के घर आने लगते हैं। उम्वती अपने किन्न बच्चे को तयार करके पालने में लिटा देती है। सभी महमान नए बच्चे के लिए बहुत सारे खिलोने लेकर आये थे। पंदित जी मंत्र का उच्चारण करते हुए पूजा करने लगते हैं और एक बड़ा सा दिया लगा कर सभी से कहते हैं इस बच्चे का नामकरण करिये। तभी अच्चानक कुछ किन्न लोग ताली और ढोल बजाते हुए बच्चे के नामकरण समाहरों में पहुँच जाते हैं। उम्वती किन्न लोगों को देखकर डर जाती है और बच्चे पालने में से अपनी गोध में उठा लेती है। किन्न और ते बच्चे को घेर कर नाचने लगती हैं और कहने लगती हैं कि हाई हाई कितना सुन्दर बच्चा है इसे किसी की नजर ना लगे। हम दिल से बहुत सारा आशिरवाद बच्चे को देते हैं। मोतिलाल खुश होकर एक हजार का नोट निकाल कर किन्न लोगों को दे देता है। तभी पंडित जी कहते हैं कि बच्चे का नाम करण करिये। शुब मुहूर्त बीटता जा रहा है। तब मोतिलाल अपने बच्चे का नाम बोलने वाला ही था। तभी एक किन्न आगे बोल देता है इस बच्चे का नाम जीत होना चाहिए। मोतिलाल आगे कुछ कहता कि दिया बुझ जाता है। पंडित जी कहते हैं इस बच्चे का नाम जीत रखना होगा क्योंकि दिया बुझ गया है और यह विधी दुबारा करना शुब नहीं है। ओमवती डर के मारे कापने लगती है क्योंकि गलती से एक किन्न के जरिये मोतिलाल के किन्न बच्चे का नाम करण हो गया था। ओमवती अपने किन्न बच्चे को लेकर कमरे के अंदर चली जाती है और रोने लगती है। मोतिलाल गाववालों से कहता है आप सभी लोग अपने अपने घर चले जाए। नाम करण का समाहरों समाप्त हो चुका है। गाव के सभी लोग अपने अपने घर चले जाते हैं। उस दिन के बाद से मोती लाल और गाव के सभी लोग ओमवती के किन्न बच्चे को जो जीत कहकर पुकारने लगे थे, दिन बीतने लगे थे। देखते ही देखते ओमवती का बेटा जीतू पांच साल का हो गया था। मोतिलाल सच्चाई से अंजान था इसलिए किन्न जीत को बहुत प्यार से लालन पालन कर रहा था मोतिलाल अपने किन्न जीत को लेकर पाठशाला जाता है पाठशाला में अध्यापक जी जीत को देख कर कहते हैं आज से आपके बेटे की जिम्मेदारी हमारी है हम आपके बेटे को इस काबिल बनाएंगे कि एक दिन पूरी दुनिया में इसका नाम रौशन यह आपका नाम रौशन करेगा अध्यापक की बाते सुनकर मोतिलाल बहुत खुश हो जाता है अपने किन्न जीत को पाटशाला में बैठा कर घर चला आता है दिन बीतने लगे और किन्न जीत पढ़ाई में सब विद्यार्थियों से बहुत आगे था अध्यापक भी किन्न जीत से बहुत प्रेम करते थे सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था अचानक एक दिन किन्न जीत ने ऐसी हरकत की उसकी वजह से उसके सभी दोस्तों को उसके किन्न होने का राज पता चलने ही वाला था तभी ओमवती ने राज को छुपा लिया एक दिन की बात है किन्न जीत अपने दोस्तों के साथ पाटशाला से घर की तरफ आ रहा था तब रास्ते में कुछ किन्न लोग नाच और गा रहे थे किन्न लोगों को नाचता देखकर किन्न जीत खुद को रोक नहीं पाया और खुद भी किन्न लोगों के साथ मिलकर नाचने लगा जीत के सारे दोस्त हैरान थे क्योंकि किन्न जीत इतना सुन्दर नाच रहा था उसे देखकर किन्न लोग और जोर से ताली और ढोल बजाने लगे किन्न जीत के सभी दोस्त हैरानी से उसका नाच देखने लगे तभी अचानक जीत की मां उम्वती आ गई और जीत को थपड लगाकर बोली तुझे पाटशाला भेजा था पढ़ने के लिए और तुम किन्न लोगों के साथ मिलकर नाच रहे हो उम्वती किन्न जीत का हाथ पकड़ कर घर लेकर जाती है और जीत जोर जोर से रोने लगता है तभी मोतीलाल उम्रावती से पूछता है कि तुम बच्चे को क्यूं रुला रही हो तभी उम्वती बात को छुपाते हुए कहती है ऐसी कोई बात नहीं है पाठशाला से आते वक्त अजीत रास्ते में फिसल कर गिर गया था इसलिए रो रहा है किन्न जीत हैरानी से अपनी मा की तरफ देखता है और सोचता है माने पिताजी से जूट क्यूं बोला मैं तो किन्न लोगों के साथ मिलकर नाच रहा था जीत चुपचाप अपने कमरे में चला जाता है और बिना खाना खाए ही सो जाता है अगले दिन सुबह मोतीलाल अपनी पत्नी से कहता है कि मैं जरूरी काम से कुछ दिनों के लिए शहर जा रहा हूं और तुम जो बेटे का ख्याल रखना इतना कहकर मोतीलाल शहर चला जाता है उम्वती सोचने लगती है कि मेरा अजीत अब बड़ा हो रहा है उसे एहसास हो रहा है कि वो किन्न है अगर मेरे पती को ये बात पता चली तो जीत को घर से निकाल देंगे मुझे इस सच्चाई को सबसे छुपाना होगा कुछ दिन ऐसे ही बीच जाते हैं और जीत भी अब समझदार होने लगा था जीत के स्वभाव में परिवर्तन आने लगा था जीत औरतों की तरफ आकर्शत होने लगा था उसे अब लड़कों के कपड़े पहनना अच्छा नहीं लगता था एक दिन की बात है जब ओमवती अपने कमरे में सो रही थी तब जी चुपके से अपनी मा के कमरे में गया और मा की साड़ी, लिपिस्टिक, बिंदी, कंगन, जुमके लेकर अपने कमरे में चला आया जीत किन्ना ने अपने कमरे का दरवाजा बंद किया और मां की साड़ी पहन कर आइने में खुद को देखने लगा। उसे पहली बार औरत होने का एहसास हुआ। फिर उसने माथे पर लाल बिंदिया लगाई। हाथ कंगन पहने कानों में जुमका लगाया और अपने कमरे में नाचने लगा। किन्न जीत बहुत ज्यादा खुश था। उसे ऐसा लग रहा था कि उसे आज एक नई जिन्दगी मिली है। किन्न जीत अब पूरी तरह से किन्न बन चुका था। किन्न सोचने लगा कि मैं लड़का नहीं मैं एक लड़की हूँ। पर यह बात मैं किसी को नहीं बताऊंगी। थोड़ी देर बाद जब किन्न जीत वापस अपनी मा के कमरे में गया और कमरे में जो साड़ी लिपिस्टिक लाया था वापस वहीं पर रख दिया। कुछ दिन तो ऐसे ही बीत रहे थे। अजीत पाठशाला से घर आता और चुपके से अपनी मा के कमरे में जाता और श्रिंगार करता और खुद को निहारने लगता। दिन ऐसे ही बीतने लगे थे। ओमवती फिर से गर्भवती थी। ओमवती अब जीत की देखभाल नहीं कर सकती थी। ओमवती के गर्भवती होने की बात जानकर मोतीलाल भी शहर से लोट आये थे। अब ओमवती सारा दिन अपने कमरे में आराम करती थी। इसलिए जीत भी मा के कमरे में औरतों के सिंगार का सामान नहीं ला सकता था। अब किन्न जी दुखी रहने लगा क्यूंकि उसकी मन्चाही चीज उससे दूर थी। अब किन्न जीत कुछ दिनों के लिए साड़ी पहन कर आइने में खुद को निहार नहीं पाएगा। एक दिन की बात है मोतीलाल अपनी पत्नी को लेकर डॉक्टर के पास गए थे। घर पर किन्न अकेला था। उसी मौके का फाइदा उठा कर जीत अपनी मा के कमरे में गया और मा की साड़ी पहन कर लिपिस्टिक बिंदी लगा कर जोर जोर से नाचने लगा। किन्न जीत को नाचते हुए घर के नौकर भीमा ने देख लिया। भीमा को अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो रहा था कि मालिक का बेटा अजीत एक किन्न है। भीमा चुपके से कमरे में गया और जीत से कहने लगा बाबा आप साड़ी पहन कर क्यूं नाच रहे हैं। सच सच बताओ आप कौन हो। आप एक किन्न होना। जीत बुरी तरह डर गया और नौकर भीमा से कहने लगा तुम ये बात मेरे पिताजी को मत बताना नहीं तो मुझे घर से निकाल देंगे। भीमा उसी दिन गाव चला जाता है। मोतिलाल अपनी पत्नी उमावती के साथ जब घर आता है तो देखता है कि जीत अपने कमरे में सो रहा था। कुछ दिन ऐसे ही बीट गए। एक दिन अचानक उमवती को प्रसव पीरा होने लगी। मोतिलाल ने पास के गाम से दाई मा को लेकर आया। थोड़ी देर बाद उमवती ने एक लड़की को जन्म दिया। लड़की संतान होने के कारण मोतिलाल खुश तो नहीं था। उसे बेटा चाहिए था। मोतिलाल ने कन्या शिशु को अपनी गोध में नहीं उठाया। मोतिलाल अपनी पत्नी ओमवती को धमकाने लगा। मुझे लड़का चाहिए था और तुमने एक लड़की को जन्म दिया। मैं इस लड़की को कभी भी बाप का प्यार नहीं दूंगा। मेरी एक ही संतान है और वो है जीत। मोतिलाल सच्चाई से अंजान था। मोतिलाल जिसे अपना बेटा समझ रहा था वो एक किन्न था। उमवती सच्चाई जानते हुए भी किसी से कुछ कह नहीं सकती थी। उसने अपने सीने में राज को दफन कर लिया था। उमवती ने अपनी बेटी का नाम मेगा रखा। म उसके स्वभाव में परिवर्तन आने लगा। जीत की बेहन मेगा भी बड़ी होने लगी थी। किन्न जीत इस बात से अंजान था कि उसके साथ कुछ बुरा होने वाला है। एक दिन की बात है। उमवती के माईके से उसका भाई उसे शादी में लेने के लिए आया था। इ इसलिए मायावती अपने माईके में अपने भाई की शादी थी। इसलिए उमापती अपनी लड़की मेगा को साथ लेकर कुछ दिन के लिए माईका घूमने चली गई थी। उमवती ने जीत को अपने साथ चलने के लिए कहा। पर जीत ने जाने से इनकार कर दिया। जीत इसलिए जाने से मना कर रहा था, वो मा की साड़ी पहन कर किन्न बनना चाहता था, उसे सिंगार करने की बड़ी इच्छा थी, अब घर में मोतीलाल और जीत थे, मोतीलाल जब जरूरी काम से बाहर गया, तब मौके का फाइदा उठाते हुए जीत अपनी मा के कमरे में चला गय और किन्न जीत ने अपनी मा की साड़ी पहनी, माथे पर लाल बिंदी लगा कर जोर जोर से नाचने लगा, आज जीत की किसमत खराब थी, उसे एहसास नहीं था उसे, ये सब करते हुए उसके पिता मोतीलाल देख रहे हैं, मोतीलाल को जब सच्चाई का पता चला कि जीत एक किन्न है तो मोतीलाल के पैरों तले जमीन खिसक गई, मोतीलाल जीत के पास आया और जीत के गालों पर जोरदार थपड़ मारा, किन्न जमीन पर गिर पड़ा, मोतीलाल इतना ज्यादा गुस्सा था कि वो गुस्से में जीत को बहुत पीटने लगा, किन्न जीत अपने पिता मोतीलाल के पैर पकड़ कर माफी मांगने लगा पिताजी मुझे माफ कर दीजिए मैं निर्दोश हूँ भगवान ने मुझे किन्न बनाया है इसमें मेरा क्या दोश है? पिताजी आज के बाद मैं कभी भी औरतों के कपड़े नहीं पहनूंगा और सिंगार भी नहीं करूंगा पिताजी आप मुझे मत मारिये मुझे बहुत दर्द हो रहा है पिताजी मुझे माफ कर दीजिए लेकिन मोतीलाल जीत को धक्का देकर घर से निकाल देते हैं मोतीलाल गुस्से में अपने बेटे जीत से कहते हैं कि आजसे तू मेरा बेटा नहीं है और मैं तेरा बाप नहीं हूं। आजसे दोबारा अपनी शकल कभी मत दिखाना। अगर दोबारा गल्ती भी की और यहां आने की कोशिश की तो तेरी माँ और बहन को भी तेरे साथ भेज दूँगा। चला जा यहां से और दोबारा यहां आने की कोशिश मत करना। इतना कहकर मोतिलाल दर्वाजा बंद कर देता है। रा किन्न जीत। रोते रोते उस गाम से चला जाता है। जीत एक पेड के नीचे बैच जाता है और पेड के नीचे ही सो जाता है। कब रात हो जाती है जीत को पता नहीं चलता, जब किन्न जीत की खुलती है तब उसे भूख लगने लगती है, मोतिलाल ने जीत को इतना पीटा था, उसकी वजह से जीत का बदन दर्द कर रहा था, रोते रोते आँखें भी सूख गई थी, जीत ने सुभा से कुछ खाया नहीं था, दर्द और भूख से जीत रोने लगा था, उसे अपनी मां उम्रावती की याद आने लगी थी, तब कुछ किन्न उसी रास्ते से जा रहे थे, जब किन्न की नजर जीत पर पड़ी, तब सभी किन्न उस जीत के पास जाकर जीत को सहारा देने लगे, और पूछने लगे क्या हुआ बेटा तुम है तुम इतनी रात को अकेले सुनसान जगा पर क्या कर रहे हो, तो किन्न जीत रोते रोते कहने लगा कि मैं एक किन्न हूँ, इसी वजह से पिता जी ने मुझे घर से निकाल दिया है, इधर जब ओमवती अपनी बेटी को लेकर मायके से घर आई, तब देखती है कि जीत घर प तब ही मोतीलाल आता और उमवती से कहता है कि तू झीत की चिंता मत कर, मैंने जीत को पढ़ाई करने के लिए शहर भेज दिया है, उमवती इस बाद से अंजान थी कि जीत शहर नहीं गया, मोतिलाल ने जीत को घर से निकाल दिया था जिस राज को उमापती इतने दिनों से अपने सीने में छुपा रखा था उससे परदा उठ चुका था मोतिलाल जान चुका था कि जीत एक किन्न है मोतिलाल अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए विद्यालय भेज देता है धीरे धीरे मेगा अपने भाई जीत को भूलने लगी थी ओमवती जब भी मोतिलाल से जीत के बारे में पूछती तो मोतिलाल यही जवाब देता कि जीत शहर में मेरे करीबी रिष्टेदार के घर में है और तुम जीत की चिंता मत करो बेचारी मायावती भी क्या करती? जीत की चिंता में कमजोर होने लगी थी और इधर जीत भी किन्न बस्ती में बहुत खुश था किन्न लोग जीत से बहुत प्यार करते थे किन्न जीत अब लड़कों की तरह नहीं रहता था उसे अब लड़कों के कपड़े पहनने से आजादी मिल चुकी थी किन्न जीत अब साड़ी पहनता, माथे पर लाल बिंदिया, लगातार कानों में जुमके और बालों में गजरा भी लगाता किन्न जीत एक खुबसूरत लड़की बन चुका था किन्न जीत जहां भी जाता लोगों की नजरें उसको घूरने लगती जीत जब शादी, जनम दिन जैसे समाहरों में जाता तो लोगों का मनोरंजन करता किन्न जीत को बहुत पैसे मिलते थे देखते ही देखते किन्न काफी जीत जो काफी लोग प्रिय बन चुका था जब भी जीत को अपनी मां उमापती की याद आती तब सुजीत रोने लगता वो इतना मजबूर था अपनी मां से मिलने भी नहीं जा सकता था क्योंकि मोतीलाल ने जीत को घर जाने से मना किया था जीत भगवान से कहता था, भगवान, मेरी मां को खुश रखना एक दिन की बात है किन्न जीत पिता मोतिलाल ने अपनी बेटी की शादी पास के मुखिया के बेटे भीमराज से तै कर दी थी मेगा की मा धूमावती बहुत खुश थी ओमवती अपने पती से पूछती है कि मेरे बेटे को बुला लीजिये अब उसकी बहन की शादी भी तै हो गई है मोतिलाल गुस्से में कहता है किसका बेटा एक किन्न मेरा बेटा नहीं हो सकता मोतिलाल की बाते सुनकर ओमवती बहुत ज्यादा हैरान होती है और कहती है आपको सच्चाई कैसे पता चली और मेरा बेटा जीत कहां है आपने उसके साथ कुछ गलत तो नहीं किया बताएए ना मेरा दिल बहुत घबरा रहा है तभी मोतीलाल कहता है मैंने उस किन्न को घर से निकाल दिया मैं एक किन्न को बाप का प्यार नहीं दे सकता समाज क्या कहेगा कि मोतीलाल एक किन्न का बाप है ओम्बती यह सुनकर रोने लगी और कहने लगी आपने ऐसा अनर्थ क्यूं किया? वो एक किन्न है तो क्या हुआ? वो आपकी ही तो अौलाद है उसकी रगों में भी तो आपका खून बह रहा है आप इतने निर्दई कैसे? हो सकते हैं आप सच सच बताएए मेरे बेटे के साथ क्या किया आपने? तभी मोतीलाल कहता है मैंने उस किन्न को मेरा बेटा मत कहिए मैंने उसे घर से निकाल दिया है वो हमेशा हमेशा के लिए हमारे लिए मर चुका है अगर दोबारा उसका नाम लिया तो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारी बेटी को भी घर से निकाल दूंगा अपने बेटे के जाने के गम में ओमवती तूट कर बिखर चुकी थी ओमवती अपने पती से कुछ कह नहीं सकती थी क्योंकि पती का विरोध करना एक औरत के लिए बहुत कठे निर्नाय होता है दिन बीतने लगे थे देखते ही देखते ओमवती अपने बेटे के गम में बीमार पड़ चुकी थी ओमवती ठीक से खाना भी नहीं खाती थी मोती लाल तो इतना निर्दई इंसान था उसे अपनी पत्नी की जरा भी फिक्र नहीं होती थी पत्नी ने कुछ खाया है या नहीं, यह सवाल पूछने का भी वक्त उसके पास नहीं था ओम्वती बेहोशी की हालत में अपने जीत को पुकारती थी और इधर किन्नरों की सरदार किन्न मा ने जीत को बहुत प्यार से पाला था उसे किसी चीज की कमी नहीं होने दी थी और किन्न जीत अब शादियों में जाता था और शादियों में डांस करके बहुत सारे पैसे कमा कर लाता था अब जीत बहुत अमीर बन चुका था उसके पास खुद की गाड़ी थी और रहने के लिए एक बड़ा घर था किन्न जीत अब लोग प्रिय डांसर बन चुका था उसका डांस देखने के लिए लोग दूर दूर से आने लगे थे एक दिन जीत अपनी मा और बहन को याद करके बहुत रो रहा था अपने पिता के डर से अपनी मा के पास भी नहीं जा सकता था जब किन्न रो रहा था तब किन्न मा ने किन्न जीत को सहारा देते हुए कहा बेटी क्या बात है तुम इतनी क्यूं रो रही हो किसी ने कुछ कहा क्या तुमसे तब वो कहने लगा कि मा मुझे अपनी मा और बहन के बारे में वो किन्न मा को बताने लगा और कहने लगा मेरी मा और बेहन की मुझे आज बहुत याद आ रही है। मैं कितना बदनसीब हूँ कि उनसे मिलने भी नहीं जा सकता। तब नर्मा कहती है क्या तुम्हारी बेहन का नाम मेघा है। तो किन्न जी चोक जाता है और कहता है आपको कैसे पता चला कि मेरी बहन का नाम मेगा है तब किन्न मा कहती है हमें पता चला है उसकी शादी पास के गाव के मुख्या के बेटे भीमराज से तै हुई है भीम्राज एक पहलवान है और गाव के अखाडे में कुष्टी करता है किन्न जीत बहुत परेशान हो जाता है और कहता है मेरे पिता कितने निर्दई है मेरी बहन की शादी तै कर दी और मुझे बताया भी नहीं मुझे अपनी बहन मेगा की बहुत याद आ रही है मैं बचपन से मैं उसे देखा था उसको अब क्योंकि अब तो वो बहुत बड़ी हो गई होगी मेरी बहन शायद मुझे पहचान भी नहीं पाएगी कि मैं उसका भाई जीतू तबके नर्मा कहती है कि दुखी मत हो जीत मैं तुम्हें लेकर जाऊंगी हम दोनों चहरा बदल कर जाएंगे कोई भी हमें नहीं पहचान पाएगा किन्न जीत बहुत खुश हो जाता है और अपनी मा के गले लग जाता है और जीत सोचने लगता है कि अब वो अपनी मा से भी मिलाएगा मा के हाथों का बना बने हुए लड़ू खाएगा बहन को बहुत सारा प्यार देगा बहन के लिए नए कपड़े, कंगन, जुमके लाकर देगा किन्न जीत इस बात से अंजान था कि उसकी ओमवती मा जो बहुत बीमार पड़ चुकी थी वो बार-बार अपने बेटे को याद करती थी अपने बेटे के आने के इंतजार में अपनी आँखों की पलके खुली रखी थी कि कब उसका बेटा आएगा और उसे वो जी भरकर निहारेंगे की किन्न जीत को देखने की आस में ओमवती और जायदा बीमार हो गई थी मोतीलाल तो इतना निर्दई था ओमवती को अस्पताल भी लेकर नहीं गया था मोतीलाल अपने बेटी मेघा की शादी की तयारियों में इतना मगन था उसका उसे तो इस बात का एहसास भी नहीं था कि ओमवती अब कुछ दिनों की महमान है इधर धीरे धीरे दिन बीत रहे थे और शादी का दिन आ गया था शादी वाले दिन मोतीलाल ने बहुत बड़ा समारों का आयोजन किया था गाव के सभी लोग शादी में आय हुए थे घमंडी मोतीलाल दिखावा कर रहा था उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं है गाउंवाले जब जीत के बारे में पूछते तब मोतिलाल बहाने बनाते हुए कहता जीत को पढ़ने के लिए शहर भीज दिया गया है मोतिलाल लड़के वालों को दहेज में देने के लिए बहुत सारा सोना और पैसा एक बैग में डाल कर लड़के के पिता को देता है और कहता है आपको जो भी चीज चाहिए मुझसे मांग सकते हैं और इधर मायावती किस हाल में थी ये देखने का भी समय मोतीलाल के पास नहीं था मोतीलाल अपने दामाद भीमराज से कहता है कि आज से तुम मेरे बेटे हो और मेरी समपत्ती के हिस्सेदारी में तुम्हारा भी अधिकार है शादी में बहुत सारे लोग आए हुए थे मैं अपनी सहेलियों के साथ तयार हो रही थी शादी के मंडप में पंडित जी मंत्रों का उच्चारन कर रहे थे दूलहा चेहरे पर सेहरा सजाकर मंडप पर बैठा हुआ था सब अतिथी शादी में दूलहा दुलहन को मुबारक बात दे रहे थे सब कुछ अच्छा चल रहा था तभी अच्छानक कुछ किन्न ताली और धोल बजाते हुए शादी के समारों में शामिल हो गए उस किन्नरों के जुंड में किन्न जीत भी शामिल था किन्न लोग जोर जोर से ताली और धोल बजाकर गाना गाकर नाचने लगे किन्न जीत भी नाचने लगा था किन्न लोगों को नाचते देखकर मेगा गुस्सा होने लगी और कहने लगी आप लोग यहां से चले जाओ वरना मैं पुलिस को बुलाऊंगी तब किन्न जीता आता है और अपनी बेहन को गले से लगाते हुए कहता है बेहन मुझे पहचाना मैं जीत हूँ मेगा चौक जाती और कहती है कौन जीत आप किसकी बात कर रहे हो तब ही जीत कहता है कि मैं तुम्हारा भाई जीतू बेहन मा कहा है मा शादी में नहीं आई क्या तब ही मेगा कहती है मुझे यकीन नहीं हो रहा कि मेरा भाई एक किन्न है मेगा गुस्से में कहती है मां की तबियत बहुत खराब है वो आपको याद करके अपना जीवन बिता रही है किन्न ये सुनकर जीत बहुत दुखी हो जाता है और दोड़ते हुए अपनी मां से मिलने जाता है और इधर उम्वती अंतिम सांसे ले रही थी और अपने बेटे को पुकार रही थी तब ही जीत हुआ आजाता है और अपनी मां से कहता है मां मां तो वो कहती है आ गया मेरा बेटा कहां था तो तब ही जीत कहता है कि मां आपकी ऐसी हालत कैसे हुई और ये देख कर वो रोने लगता है तभी ओमवती कहती है बेटा तुम आ गए ये बूड़ी आँखें तुझे देखने के लिए तरस गई थी मैंने सोचा था तुम नहीं आओगे लेकिन भगवान ने मेरी पुकार सुन ली और तुम्हें वक्त रहते मेरे पास भेज दिया तभी किन्न जीत अपनी मा को गले से लगा कर कहता है मा आपकी हालत इतनी खराब क्यूं है मा आपने खाना नहीं खाया मा आप मेरे साथ चलो मैं आपको अस्पताल में भरती कर दूँगा वहाँ पर आपका इलाज होगा देखना बहुत जल्दी ठीक हो जाओगी तभी उम्वती कहती है बेटा इतने दिन तुम कहा थे तो मुझसे मिलने भी नहीं आए इस बूड़ी मा को भूल गए थे क्या मेरे पती ने तुम्हारे साथ क्या जुल्म किया था बेटा बताओ और उस दिन तुम्हारे साथ क्या हुआ था किन्न जीत गुसे में कहता है मा यह मोतीलाल मेरा पिता नहीं है इसने मुझे बहुत मारा पीटा था मुझे घसीटते हुए घर से बाहर निकाल दिया था मैंने उस दिन उनके पैर पकड़कर बहुत माफी मांगी थी मुझे घर से मत निकालो बहुत मैंने विनती की थी उन्होंने मेरी एक बात नहीं सुनी और मुझे घर से निकाल दिया उन्होंने मुझे आपसे भी मिलने से मना कर दिया था अगर मैं आपसे मिलने आया तो वो आपको और बहन को भी घर से निकाल देंगे इसलिए मैं आपसे दूर किन्नरों की बस्ती में चला गया था माँ आप मेरे साथ चलो आपको यहां से लेकर मैं हमेशा के लिए बहुत दूर चला जाओंगा तभी मोतिलाल वहां आ गया और अपने आदमियों से कहने लगा इस किन्न को यहां से बाहर निकालो इस किन्न की वजह से मेरी पतनी का दिमाग खराब हो गया है इस किन्न को उठा कर बाहर फेंक दो तभी किन्न जीत बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और गुस्से में अपने पिता से कहता है आज आपकी वजह से मेरी मा की तबियत खराब है आपने मेरी मां का इलाज क्यों नहीं करवाया इसकी सजातों आपको जरूर मिलेगी और लाठी उठा कर अपने पिटा को पीटने लगता है मोतिलाल के आदमी जीत पर जो हमला कर देते हैं और जो जीत बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है और इधर उमवती अपनी आँखों में आंसूल ये जीत को मार खाता देखकर उसके दिल को बहुत ठेस पहुँचती है और उसकी मृत्यू हो जाती है और इधर मोतिलाल जीत को घसीटते हुए घर के बाहर भेजने की कोशिश करता है तभी एक किन्न की नजर जीत पर पड़ती है तो वो किन्न कहता है कि छोड शोर मचा देता है मोतिलाल ने हमारे किन्न साथी पर हमला कर दिया है कोई उसे बचाओ रहे तभी शादी समारों में जितने भी किन्न आय हुए थे सभी उसे बचाने के लिए उसकी तरफ दोड़ते हैं लेकिन मोतिलाल के आदमी वहां से उन्हें भगाने की कोशिश करने लगते हैं और इधर किन्न जीत को थोड़ा थोड़ा होशा रहा था जीत ने अपनी आँखें खोली तो सामने जो नजारा देखा उसकी वज़े से किन्न जीत बुरी तरह कामप गया क्यूंकि जीत के सामने कुछ किन्न घायल हो चुके थे कुछ जमीन पर बिहोश पड़े हुए थे किन्न जीत उठा तो अपने पिता को धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया और किन्न जीत गुस्से में कहता है कि पिताजी आप दानव है आज तेरी वज़े से मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही आज तेरी वज़े से मैं अनात हो गया आज तेरी वजह से मेरे किन्न साथियों की ऐसी हालत हुई है आज मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा किन्न जीत मोतीलाल को मारने वाला था तभी मोतीलाल के आदमियों ने बिजली की तार काट दी जिसकी वजह से अचानक बिजली चली गई बिजली जाने के बाद मोतीलाल ने अपने आदमियों से कहा इस किन्न को जान से मार दो मेरी बेटी की शादी में कोई बाधा नहीं आनी चाहिए चारों तरफ अंधेरा था इसलिए किन्न जीत को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था किन्न जीत अंधेरे में भागने की कोशिश करने लगा तभी मोतिलाल के आदमी किन्न को पकड़ लेते हैं और जीत जो की दर्द से छटपटा रहा था अंदर इतना हंगामा हो रहा था और इधर शादी वाले घर में किसी को कुछ भी पता नहीं था मोतिलाल के आदमी किन्न जीत के मुह में कपड़ा भर देते हैं और पीछे के रास्ते से ले जाते हैं किन्न दर्द से तडप रहा था मोतिलाल के आदमी जीत को जंगल की तरफ ले जाते हैं मोतिलाल भी पीछे पीछे चला जाता है जंगल पहुचने के बाद मोतीलाल के आदमी जो जीत को जमीन पर फेंक देते हैं मोतीलाल अपनी बीवी ओमवती की लाश को दफनाने के लिए जंगल में ले आता है किन्न जीत अब अपनी मां की लाश को देखता है तो तब वो जोर जोर से रोने लगता है किन्न जीत मोतिलाल से कहता है हे पापी तेरी वज़े से आज मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही राक्षस एक दिन तू मेरे हाथों से मरेगा अभी मैं तुझे जान से मार दूंगा किन्न जीत गुस्से में पिता पर हमला करने जाता है तभी मोतीलाल के आदमी मिलकर किन्न जीत का माथा फोड देते हैं किन्न जीत के माथे से खून बहने लगता है तभी मोतीलाल एक धारदार चाकू अपने बेटे जीत के पेट में घुसा देता है और किन्न जीत बुरी तरह जखमी हो जाता है उसके बाद मोतिलाल अपने आदमियों से दो कब्र खोदने के लिए कहता है एक कब्र में उम्वती को दफना आता है और दूसरी कब्र में जीत को दफनाने लगता है जखमी हालत में किन्न जीत, मोतिलाल और पूरे मदनपुर गांव को श्राप देता है मोती लाल तो गीदर की मौत मरेगा, तेरे शरीर में भयंकर बीमारी होगी तेरी वजह से मेरी मा तड़प तड़प कर मरी है एक दिन तू भी तड़प तड़प कर मरेगा, तेरा विनाश होगा इस गाव के किसी ने भी मेरी मदद नहीं की इस गाव में भी भयंकर बीमारी आएगी कोई नहीं बच पाएगा सभी गाउंवाले मारे जाएंगे किन्न जी तडप तडप कर मर जाता है और किन्न और उसकी माँ धुमावती को दोनों को साथ में दफना दिया जाता है किन्न जीत के श्राप की वजए से मोतिलाल की बेटी मेघा की शादी में बाधा आती है मेघा का पती अचानक रहस्यमई तरीके से मर जाता है मेघा की शादी तूट जाती है शादी तूट जाने के गम में मेघा जहर पीकर आत्महत्या कर लेती है दूल्हा दुल्हन की अचानक मौत हो जाने के बाद सभी गाउंवाले परिशान थे मोतीलाल अपनी जवान बेटी को खोकर सीना पीट पीट कर रो रहा था उसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था अगर किनन जीत को जान से न मारा होता तो शायद जीता जिन्दा होता उसकी लापरवाही की वजए से पत्नी ओमवती भी दुनिया छोड़ कर जा चुकी थी अब मोतीलाल अपने बुरे करमों को याद करके सीना पीटने लगा अब मोतीलाल की दुनिया उजड़ चुकी थी उसका अपना कहने को कोई नहीं था मोतीलाल को उसके करमों की सजा मिल चुकी थी गाउं वाले मोतीलाल से कहते हैं बेटी और दामाद को शमशान लेकर जाना चाहिए हमारे साथ चलिए मोती लाल कहता है मैं शम्शान नहीं जाऊंगा मैं पापी हूँ, राक्षस हूँ मेरी वजह से मेरा पूरा परिवार बिखर गया मेरे एहंकार, मेरे घमंड ने मेरा हस्ता खेलता परिवार तोड़ दिया मेरा बेटा जीते किन्न है उसकी इसी सच्चाई को छुपाने के लिए मैंने इन ही हाथों से उसको मार डाला मेरी पतनी बीमार थी, मैंने बीमार पतनी का इलाज नहीं कराया इसकी वजह से वो तड़प तड़प कर मर गई मैं पिता कहने के लायक ही नहीं हूँ मोती लाल की बाते सुनकर गाउंवाले सोचते हैं, बेटी और दामाद के मरने की वज़े से मोती लाल का दिमाग जो सदमा गहरा लग गया है और उसका दिमाग में जो कमी आ गई है इसलिए ऐसी बहकी बहकी बाते कर रहा है मोती लाल को अपने हाल में छोड़कर गाउवाले सब अपने अपने घर चले जाते हैं बाकी के गाउवाले मिलकर मेघा और उसके पती का अंतिम संसकार करवा देते हैं दिन बीतने लगे थे किन्न जीत की आत्मा अपनी मौत का बदला लेने वापस गाव आ जाती है गाव में अजीब अजीब हरकते होने लगी थी गाव के लोगों की रहस्यमई तरीके से मृत्यू हो रही थी गाव में महमारी दिखाई देने लगी थी गाव वालों के शरीर में बड़े बड़े घाव होने लगे थे छोटे छोटे बच्चे, जवान, बुजुर्ग सभी लोग इस बीमारी की चपेट में आ रहे थे मोतिलाल भी इस बीमारी की चपेट में था मोतिलाल का शरीर घाव से भर गया था मोतीलाल ना तो ठीक से खाना खा सकता था और ना पानी पी सकता था मोतीलाल को अपनी पत्नी ओमवती की याद आने लगी थी ओमवती जब बीमार पढ़ गई थी तब मोतीलाल ने उसका इलाज नहीं करवाया था नहीं खाना खाना दिया और नहीं कोई दवाई दी मोतिलाल बिस्तर पर लेटकर अपनी मौत का इंतजार करने लगा था तभी अचानक जोर जोर से हवाएं चलने लगी चारों तरफ घना अंधेरा छा गया तभी अचानक तालियों की आवाज आने लगी और जोर जोर से हसने की आवाजें भी आने लगती मोतिलाल अपने आसपास देखता, उसे कोई भी दिखाई नहीं देता था, देखते ही देखते मोतिलाल बिस्तर से गिर गया, मोतिलाल बुरी तरह से डर गया था और चिलाने लगा था कौन है सामने आओ, तभी अचानक किनन जीत का भूत सामने आ जाता है और नाचने लगता ह किन्न जीत नाच्टे हुए जोर-जोर से ताली बजाता है और कहता है मोतिलाल तेरा अंच समय निकट है तुझे मरना होगा तु तडप-तडप कर मरेगा मेरी भूली मा का क्या कसूर था? मोतिलाल अगर वक्त रहते ही मेरी मां का इलाज करवाया होता तो आज मेरी मां जीवित होती मेरी बहन मेगा भी मेरी तरह मेरी ही वजय से मरी है उसे भी मारने वाला तू है गाम वालों की मौत का जिम्मेदार भी तू ही है अब मोतीलाल माफी मांगने लगता है तो वो कहता है कि मुझे माफ कर दो जीत मैं पापी हूँ, मैंने बहुत पाप किये हैं आज मेरी वजह से मासूम गाव वाले मर रहे हैं उनकी मौत का जिम्मेदार मैं हूँ गाव वालों को माफ कर दो जीत उनकी कोई गलती नहीं है मैं सब गाव वालों से माफी मांगूंगा और यह एलान करूंगा गाव में अगर किसी किन्न बच्चे का जन्म होगा तो उसे अपनाया जाएगा उस बच्चे को दूसरे बच्चों की तरह माँ बाप का प्यार दिया जाएगा आज के बाद कोई भी किन्न बच्चा किन्न बस्ती नहीं जाएगा इस गाव में रहेगा मैं तुमसे वादा करता हूँ किन्न जीत की आत्मा वहां से चली जाती है मोतिलाल रोने लगता है और अपनी पत्नी को याद करता है कि उमवती मुझे माफ कर दो अगर मैंने अपने किन्न बच्चे को अपनाया होता तो आज हमारा एक हांसी खुशी सुखी परिवार होता अगली दिन सुभा गाव वाले मिलकर किन्न जीत और उसकी मा धुमावती को कबर से निकालते हैं और उनका अंतिम संसकार करते हैं गाव वाले पंडित जी को बुलाते हैं पंडित जी मंत्रों का उच्चारण करते हुए उम्रावती और जीत का अंतिम संसकार करा देते हैं गाव वाले मिलकर माफी मांगते हैं आज के बाद गाव वाले कभी भी किसी किन्न औरत पर अत्याचार नहीं करेंगे किन्न लोगों की इज्जत करेंगे अगर किसी के घर किन्न बच्चे का जन्म हुआ तो उस बच्चे को अपनाएंगे किन्न बच्चे को भी जो उसके माता पिता का प्यार दिया जाएगा आज से किन्न हमारे समाज का एक हिस्सा होंगे गाववालों से माफी मांगने के बाद किन्न जीत की आत्मा को मुक्ती मिल गई गाव में महामारी खत्म हो गई किन्न अजीत को मारने के जुर्म में पुलिस मोतिलाल और उसके आदमियों को गिरफतार करती है मोतिलाल अपने किये हुए पापकर्मों के लिए सभी गामवालों से माफी मांगता है पुलिस मोतिलाल और उनके आदमियों को जेल भेज देती है किन्न जीत को इंसाफ मिल चुका था उस दिन के बाद से उस गाम में कभी किन्न औरतों का अपमान नहीं हुआ गामवाले और किन्न लोग सभी साथ साथ रहकर खुशी खुशी जीवन बिताने लगे दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें विजियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद